नमस्कार दोस्तों मैं आपका चीर परिचित दोस्त हाजिर हूँ आपकी अपने चैनल ग्यानवी सेश में दोस्तों प्रकृति ने हमें असिमेत जड़ी बुटियों का खजाना दिया है इसमें से कई जड़ी बुटिया चमतगार गुणों से भरपूर होती है ये जड़ी बुटिया मनुष्य जिवन में आने वाली हर बादा को दूर करती है और अनेक बिमारियों को नश्ट करती है ऐसी ही एक दिव्यत चमतकारिक जड़ी बुटियों आज में आपको बताने जा रहा हूँ इसका नाम है सीवलिंगी ये स्त्री और पुरुसों की बांचपन की समिश्या को दूर करती है अगर स्त्री और पुरुस दोनों ही इसका प्रयोग करते है तो अवश्य ही बांचपन की समिश्या दूर होती है और संतान प्राप्ती होती है सीवलिंगी की एक बेल होती है लता होती है जो लगबग सारे भारत वर्ष में वर्षारुतु में अपने आप उत्बन होती है इसके पत्रों का आकार करे लेके पत्रों के समान होता है और पांच पंखडी वाले चोटे चोटे सुक्सम पीले रंग के फूल होते है इसके बाद इसे हरे रंग के फल लगते है और पकने के बाद लाल हो जाते हैं फलो पर सफेद रंग की रेखाय होती है इस फलो को तोड़ने पर अंदर से चिप चिपा गुद्दा निकलता है और इसमें बीच होते हैं इसका संस्कृत नाम सीवलंगी चित्रपला लंगीनी बहुपत्रा और सेव मल्ली का है मराटी में क सीवलंगी और तीलुकू में लिंग डोडा कहते हैं इसका विज्यानिक नाम काया पोनिया लेशिन योसा और अंग्रेजी नाम इंडियन ब्रायोनी है ये स्वाद में कडवी उष्ण प्रकूतिकी और दुरगंदी युक्त तथा रसायन है इसके फल बाजीकारक होते हैं औ और बल बठाने में इसका उप्योग किया जाता है दोस्तों ये भी जिस सुक्चाने के बाद जलदारी सहित सीवलंग के आकार के समान लगते होने के कारण सास्त्रों में इसे सीवलंगी कहा गया है दोस्तों ये चमतकारिक जड़ी बुटी ऐसी है कि जिन महिलाओं को दोन उपयोग करना चाहिए संतान प्राप्त की इच्छा रखने वाले स्त्री और पुरुस दोनों को मासिक दर्म के चार दिन बाद एक मास तक लगादार आधा ग्राम सिवलंगी बीच और एक ग्राम पुत्र जिबक बीच इन दोनों को मिलाकर समान मात्रा में मिश्री मिल अब इस चुर्ण को सुबह साम एक मास तक लगादार सेवन करें इस प्रयोग से स्त्री अवश्य ही गर्बतारण के योग्य बन जाती है इस प्रयोग से पुरुसों की सुक्रणों की कमी भी दूर होती है और इस संतान प्राप्त के योग्य बन जाता है इस चमतकारिक बेटेत साख साथ शिव का वरदान ही समझ लीजिए दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिन स्तृयों को पूत्र प्रास्फटी की कामना है ऐशी स्तृयों को बचलिया वाली गाय की दूद के साथ इसका शेवन करना चाहिए इस से पूत्र प्रास्फटी होती है अगर बचडी वाले गाय के दूद के साथ सिवन किया जाए तो पुत्री की प्राप्ती होती है अगर पुत्र जिवक बीजना मिले तो सिर्फ सीवलिंगी के एक ग्राम बीजों को रोजाना सुबह साम दूद के साथ सिवन कर सकते है इसके अलावा इसके बीज को केले में निकल जाने से भी गर्बट ठहरता है। इसके अलावा भी सीवलिंगी अनेक प्रकार की वियाधी और बीमारियों को दूर करती है। इसके अलावा इसके अलावा इसके बीमारियों को दूर करती है।